तो नमस्कार, वेलकम है दोस्तों आप सभी का। और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दो टॉपिक के ऊपर। पहले मैं बता देता हूँ, एक है झारखंड में क्षेत्रीय भाषा, ठीक है, उनकी वैकेंसीज आने वाली है शिक्षकों की, वो बात करेंगे। और दूसरा है नवोदय विद्यालय की एक नई भर्ती, अभी तो चल रही है नवोदय विद्यालय की तेरह सौ सैंतीस पदों पर भर्ती, वो उसके अलावे पटना क्षेत्रीय कार्यालय जिसमें आपका झारखंड, बिहार और वेस्ट बंगाल, ये तीन गो स्टेट आता है, ठीक है, J H B R and West Bengal, ये तीन गो स्टेट आता है इस क्षेत्रीय कार्यालय में पटना में, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको टीचर की वैकेंसी देखने को मिलेगी और यह आज से ऑनलाइन भी शुरू हो जाएगा, इसलिए मैं ये दोनों एक ही साथ मर्ज कर दिया हूँ, ठीक है। चलिए अब सुनते हैं आराम से, जानते हैं आराम से, ठीक है, क्या है वैकेंसी, कब है लास्ट डेट, सब कुछ। पहला है नवोदय विद्यालय समिति, ठीक है, क्षेत्रीय कार्यालय पटना। मैंने बता दिया कि पटना में तीन गो राज्य का यह कार्य चलता है, ठीक है, हमारा झारखंड भी इसी में आता है। बोला गया है कि विज्ञापन संख्या जनवरी 2024-25 ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित करने के संबंध में, देखिए यहाँ पे बोला गया है कि शैक्षणिक सत्र 24-25 के लिए पटना संभाग के अंतर्गत संचालित जवाहर नवोदय विद्यालय में अनुबंध के आधार पर शिक्षकों की सेवा लेने हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित विस्तृत अधिसूचना के लिए हमारे वेबसाइट का अवलोकन, मतलब जो भी है, ठीक है, वेबसाइट जाने वाला है, मैंने वेबसाइट पे गया, अभी तक अपडेट नहीं दिया गया है, notification आज आ जाएगा, ठीक है। किसके लिए, तो यहाँ पे बोल दिया है कि आपका संभाग जवाहरलाल विद्यालय अनुबंध के आधार पर, ठीक है, शिक्षकों की सेवा, ठीक है ना, तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस होगा यहाँ पे बोल दिया है। और इसके लिए आपको कोई एग्जाम नहीं देना होगा, इंटरव्यू होगा, ठीक है, ऑनलाइन होगा, आपका फॉर्म फिलअप कराया जाएगा ऑनलाइन। और ये पोस्ट रहेंगे आपके दो प्रकार के हैं, पीजीटी टीचर, ठीक है, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट, और दूसरा रहेगा आपका टीजीटी टीचर, टीजीटी यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन जमा करने के लिए लिंक खुला रहेगा, कब से, तो 10 तारीख से, यानी कि आज से 10 बजे खुलेगा लिंक, ठीक है, 10 बजे से लेकर के 24 तारीख तक चलेगा इसी महीने तक ऑनलाइन। और यहाँ पे बोला गया है कि फिर आपका 11 बजे तक व्यक्तिगत फिजिकल मोड साक्षात्कार होगा। जब आपका हो जाएगा फॉर्म फिलअप तो फिर यहाँ पे बोला गया है 11 बजे तक रहेगा व्यक्तिगत साक्षात्कार, यानी कि जो आपका इंटरव्यू होगा फॉर्म फिलअप करने के बाद, ठीक है, तीन छः यानी कि तीन जून से लेकर के पाँच जून तक, यानी कि तीन दिन चलेगा, तीन जून, चार जून और पाँच जून, ये तीन दिन आपका इंटरव्यू चलेगा, ठीक है। और यहाँ पे बोला गया है कि नोट करना है, उम्मीदवारों को आवेदन पत्र भरने से पहले, ठीक है, उम्मीदवारों को आवेदन पत्र भरने से पहले आवेदित पद के लिए अपनी पात्रता सुनिश्चित कर लेनी है, क्या वे इस फॉर्म को भर पाएंगे। तो इसके लिए आपको वेट करना होगा आज दस ग्यारह बजे तक, क्योंकि अब वेबसाइट पे जब तक से अपलोड नहीं होगा तब तक से मैं कैसे बताऊँ। वेबसाइट पे गया था, अभी तक नहीं मिला है, ठीक है।
चलिए ये चीज़ हो गई। तो जो लोग बीएड किए हुए हैं और ग्रेजुएट हैं, प्लस आप टेट पास हैं किसी भी टेट से, सी टेट या जे टेट या बी आर टेट, मतलब कोई भी स्टेट टेट, ठीक है, या सी टेट अगर पास हैं तो आपको यहाँ पे चांस मिलेगा, ठीक है, बीएड किए हुए वालों को। चलिए देखते हैं आगे। तो हमारा ये झारखंड से है और बोला गया है इसमें कि क्षेत्रीय भाषाओं के शिक्षकों की होगी बहाली, विभाग ने छात्रों का सर्वेक्षण कर 15 जून तक रिपोर्ट मांगा है, ठीक है। और ये डीएसई ने कहा जानकारी अभी नहीं है, अभी चुनाव में मैं व्यस्त हूँ। बाप रे, डीएसई मतलब समझते हैं, रांची का एक स्पेशल एजुकेशन का पोर्टल है, डीएसई उसे नाम दिया गया है, ठीक है। मुझे भी एक रिजल्ट चेक करना है डीएसई का, अभी तक नहीं आया है, चुनाव के कारण व्यस्त हो गए हैं। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे जो भी लोग, इसमें फ़ायदा किसको होगा कि जो लोग आपका रीजनल लैंग्वेज में किए हैं ऑनर्स। चलिए देखते हैं थोड़ा सा एक बार। तो झारखंड में रीजनल लैंग्वेज की बात किया जाए तो यहाँ पे आपको ये सारे रीजनल लैंग्वेज मिल जाएगा, जिसमें आपका एक संथाली आता है, मुंडारी आता है, ठीक है, हो आता है, उसके बाद खड़िया आता है, फिर हमारा खोरठा आता है, ठीक है, सबसे ज़्यादा मात्रा में यही बोला जाता है, खोरठा, कुड़ुख आता है, ठीक है, उसके बाद कुरमाली आता है, और क्या बताएंगे, पंचपरगनिया आता है, ठीक है, और भी और एक दो हैं। तो इतने आपके, अगर इसमें से कोई भी आप रिलेटेड हैं तो आपके भी हो सकता है संभावना इसमें। चलिए देखते हैं अब कि ये जो हमारे रीजनल लैंग्वेज है, यानी कि क्षेत्रीय भाषा जैसे को बोलते हैं, कब वैकेंसी आएगी और कितनी वैकेंसी आएगा, क्या होगा। देखिए झारखंड के जितने भी सरकारी स्कूल हैं, ठीक है, बोला गया है कि झारखंड सरकार के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने राज्य के सभी स्कूलों में क्षेत्रीय सहित जनजातीय भाषाओं का प्रयोग करने वाले छात्र छात्राओं का सर्वेक्षण करने का निर्देश दिया है, यानी कि सर्वे होगा, ठीक है। इसकी रिपोर्ट 15 जून तक सौंप दी जाएगी। फिर बोला गया है कि पंद्रह जून तक सौंप दी जाएगी, इसकी रिपोर्ट पंद्रह जून तक सौंपने का निर्देश उपायुक्त यानी कि डीसी जिला शिक्षा अधीक्षक को दिया गया है चौबीसों जिलों के। लेकिन जिला शिक्षा अधीक्षक अतुल कुमार चौबे इसकी जानकारी तक नहीं हैं। अच्छा <laughs> कोई स्पेसिफिक आदमी का नाम दे दिया है, चलिए ठीक है। हमारा आगे बढ़ते हैं। तो उससे बोला गया है कि उनसे जब इस संबंध में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि इसकी जानकारी नहीं है, अभी मैं चुनाव कार्य में व्यस्त हूँ। सब कोई अभी चुनाव कार्य में व्यस्त है, इसीलिए वैकेंसीज अभी होल्ड करके रखा गया है। जबकि प्राथमिक शिक्षा, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग में निदेशालय सॉरी निदेशक ने छः मई को अपने पत्रांक पाँच सौ इक्यावन में पत्र जारी राज्य के सभी उपायुक्त और जिला शिक्षा अधीक्षक को सर्वे कराने का निर्देश दिया है, ठीक है।
ये इन्होंने तो जारी कर दिया है, लेकिन अभी जो डीसी लोग हैं वो थोड़ा बिजी हैं, ठीक है। उपायुक्त मतलब वही होता है डीसी। फिर बोला गया है कि चार चरणों में होगा छात्रों का सर्वे। क्षेत्रीय जनजातीय भाषा का सर्वेक्षण चार चरणों में होगा। इसके लिए विभाग ने फॉर्मेट भी उपलब्ध करा दिया है। पहले विद्यालय स्तर पर, फिर प्रखंड स्तर पर इसका सर्वे होगा, ठीक है। इसके बाद जिला स्तर पर आ, सर्वे होगा, ठीक है। फिर समीक्षा के उपरांत विद्यालय में सॉरी विद्यालय के चयन की अनुशंसा की जाएगी। फिर अंत में उपायुक्त और जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा सर्वेक्षण किए गए विद्यालयों की अनुशंसा प्राथमिक शिक्षा निदेशालय को किया जाएगा। सबसे पहले जिला शिक्षा अधीक्षक इसका सर्वेक्षण करने के लिए प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी को सौंपेंगे। फिर प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी इसे संकुल और विद्यालय स्तर से इसका सर्वेक्षण करेंगे, मतलब कहाँ पे कितनी वैकेंसी से कितने बच्चे पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसी के आधार पर निर्णय लिया जाएगा कि कितनी वैकेंसी से बनेंगे, ठीक है। फिर बोला गया है कि सभी क्षेत्रीय भाषाओं का करना है सर्वेक्षण। झारखंड सरकार के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने सभी स्कूलों में क्षेत्रीय भाषा कुरमाली, खोरठा, बंगला, उड़िया, पंचपरगनिया, नागपुरी सहित जनजातीय भाषा संथाली, हो, खड़िया, कुरुख, मुंडारी, माल्टो, बिरहोरिया, भूमिज, असुर भाषा का प्रयोग करने वाले, अरे मैं तो कम बताया था, यहाँ पर तो ज़्यादा दिया गया है, विद्यार्थियों का सर्वेक्षण कराया जाएगा, ठीक है, कराएगा। सर्वेक्षण के आधार पर स्कूलों में उस भाषा के प्रोत्साहन के लिए चयनित मास्टर द्वारा बच्चों के भाषीय ज्ञान एवं भाषा के विकास के लिए काम किया जाएगा। प्राथमिक शिक्षा विभाग के निदेशक शशि प्रकाश सिंह ने इसके लिए सभी जिला के उपायुक्त और जिला शिक्षा अधीक्षकों को 15 जून तक सर्वेक्षण कॉपी उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। यहाँ पे जितना भी स्टेप बताया गया है ये सभी आपको 15 जून तक कंप्लीट करके सौंपना है भाई इसको, ठीक है। उसके बाद बोला गया है कि राज्य में पैंतीस हज़ार चार सौ तैंतालीस सरकारी स्कूल संचालित हैं, बोकारो में इतना इतना इतना, ठीक है। कुल मिला के मतलब अगर वैकेंसी आती है तो तीस हज़ार प्लस जाएगा वैकेंसी, मतलब एक स्कूल में हम एक टीचर मानते हैं फिर भी तीस हज़ार प्लस जाएगा, और अगर एक स्कूल में दो हज़ार मानते हैं फिर भी हमारा साठ हज़ार प्लस जाएगा। <laughs> इतना वैकेंसी खाली है फिर भी नहीं भर रहा है। और बोलिएगा कि यहाँ पे कहाँ से मिल आ, मतलब बोलता है कि वैकेंसी नहीं अरे यार वैकेंसी है, आप लोग सिलेक्शन नहीं देना चाहते हैं, ये बताइए ना। हम लोग उतना भी नहीं, एक गाँव में देखिए आपको मुश्किल से चार से पाँच कैंडिडेट मिलेगा जो कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करता है, मुश्किल से, ठीक है। किसी किसी गाँव में तो दो गो मिलेगा, किसी में एक गो, ठीक है।
तो कितना गांव ही कितना है यार, ये कितना शहर है, और उसमें भी सब अलग अलग डिपार्टमेंट में है। कोई मेडिकल एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो कोई आपका एजुकेशन फील्ड में है, कोई जनरल कंपटीशन, कोई बैंकिंग लाइन, सबका अलग अलग फील्ड में है। उसमें भी अगर आप इतना छोटा छोटा वैकेंसी नहीं दे पाते हैं तो क्या ही बताएं। इतना सीट खाली रहने के बावजूद भी तो बेरोज़गारी इसीलिए बढ़ती है ना। मतलब अभी सबसे ज़्यादा बेरोज़गार शिक्षित युवक है, ठीक है। अशिक्षित तो कोई भी काम कर लेता है, लेकिन शिक्षित युवक सब काम को करने में हिचकिचाता है। अब कोई पीजी कर लिया है, ठीक है, उसके पास अच्छा वेल नॉलेज भी है और उसको लेबर कुली का काम करेगा तो शर्म तो लगेगा ही, ठीक है। लेकिन क्या करेगा, मजबूरी में लास्ट में वो भी करता है। फिर भी एक उम्मीद रहता है कि अगर काश मिल जाए। <laughs> चलिए जो भी हो, हम आपके पर्पल तक मतलब इसी तरह से अपडेट देते रहेंगे। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड इसका जैसे ही ऑनलाइन होना शुरू हो जाएगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। चलिए बाकी देख लेंगे आज जब तक आएगा नोटिस। एंड इसी तरह से मैं आपको अपडेट देता रहूँगा। जोहार।